हेलो स्टूडेंट्स, आज हम photochemistry का Lecture-3 start करते हैं। आज का टॉपिक है Absorption of Light अर्थात प्रकाश का अवशोषण। स्टूडेंट्स, हमें पता है कि जब कभी भी कोई प्रकाश अथवा लाइट की रे अर्थात किरण जब किसी भी सरफेस पर फॉल होती है अर्थात किसी भी पृष्ठ पर जब प्रकाश गिरता है, लाइट गिरती है, तो मैक्सिमम या मोस्ट प्रोबेबली तीन प्रकार की परिघटनाएँ या घटनाएँ फिनोमिना हो सकते हैं। पहली कि यह लाइट जो कि गिर रही है किसी सरफेस पर, यह डायरेक्ट टकराकर उस सरफेस से टकराकर वापस किसी एंगल यानी कोई कोण बनाकर उस सरफेस के साथ कुछ कोण बनाकर वापस लौट जाए, अर्थात इस घटना को कहते हैं हम रिफ्लेक्शन या इस लाइट को कहते हैं हम रिफ्लेक्टेड लाइट। और यदि प्रकाश, दूसरी परिघटना यह भी हो सकती है कि प्रकाश की किरण यानी प्रकाश की लाइट की रेज अगर किसी सरफेस पर गिरती हैं तो उस सरफेस के मॉलिक्यूल्स के द्वारा उसे एब्जॉर्ब कर लिया जाए अर्थात अवशोषित किया जाए, कर लिया जाए। अथवा यह भी पॉसिबल हो सकता है कि जो प्रकाश की किरण सरफेस पर गिर रही है वह उस सरफेस को पूरी थिकनेस के साथ यानी पूरी सरफेस की जो थिकनेस है, मोटाई, उस पूरी मोटाई को क्रॉस करके बाहर निकल जाए अर्थात लाइट ट्रांसमिट हो जाए, जिसे कि ट्रांसमिशन ऑफ लाइट यानी प्रकाश का संचरण कहते हैं। तो इस प्रकार तीन मोस्ट प्रोबेबल फिनोमिना हो सकते हैं। इसके अलावा और भी फिनोमिना होते हैं जिन्हें रिफ्रैक्शन और स्कैटरिंग भी कहा जाता है। रिफ्रैक्शन में भी कुछ एक सर्टेन एंगल बनता है मीडियम के मध्य में, और स्कैटरिंग में यह कुछ मॉलिक्यूल्स उस लाइट को लाइट से, लाइट जो है वो मॉलिक्यूल से टकराती है तथा उन किरणों का लाइट की रेज का स्कैटरिंग यानी बिखरना हो जाता है। तो यह तीन प्रकार की मोस्ट प्रोबेबल परिघटनाएँ होती हैं किसी भी लाइट की यानी प्रकाश की किरण की, जब वह किसी माध्यम से टकराती हैं, किसी मीडियम से टकराती हैं अथवा किसी सरफेस से टकराती हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि लाइट का एब्जॉर्प्शन किस प्रकार से होता है, उसको हम देखते हैं कि प्रकाश का अवशोषण अर्थात Absorption of Light, प्रकाश का अवशोषण किस तरह से होता है।
हम यह कहते हैं कि एक वर्णी प्रकाश, एक वर्णी प्रकाश, सर्वप्रथम हम यह देखते हैं कि एक वर्णी प्रकाश क्या होता है, मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होती है। मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होती है? ऐसी प्रकाश की किरण जिसकी केवल एक ही वेवलेंथ हो, अर्थात एक ही वेवलेंथ की लाइट को, एक ही तरंगदैर्ध्य की लाइट को हम मोनोक्रोमेटिक लाइट कहते हैं। तो जब एक वर्णी प्रकाश अर्थात मोनोक्रोमेटिक लाइट की एक किरण या किरण किसी एक समांगी माध्यम अर्थात होमोजीनियस मीडियम से टकराती है, अर्थात फॉल करते हैं, जब हम किसी भी प्रकाश की किरण को समांगी माध्यम पर आपतित करते हैं अर्थात फॉल करवाते हैं अर्थात टकराते हैं, तो उसका कुछ भाग मीडियम के द्वारा रिफ्लेक्ट हो जाता है, कुछ भाग एब्जॉर्ब हो जाता है तथा शेष बचा भाग ट्रांसमिट हो जाता है। जैसा कि हमने पिछले स्लाइड्स में देखा था कि कुछ भाग एब्जॉर्ब हो जाता है, कुछ भाग रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ भाग ट्रांसमिट हो जाता है, जिसे हम आगे इस डायग्राम से भी समझ सकते हैं कि यह लाइट जो है, यह लाइट जो है प्रकाश की किरण जो कि फॉल हो रही है, इस सरफेस पर गिर रही है, जिसे कि हम आपतित प्रकाश कहते हैं, इंसिडेंट लाइट भी कहते हैं। इसका कुछ भाग रिफ्लेक्ट हो जाता है यानी टकराकर पुनः वापस चला जाता है, कुछ भाग मॉलिक्यूल्स के द्वारा, माध्यम के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और कुछ भाग इस माध्यम को क्रॉस करके निकल जाता है, जिसे हम ट्रांसमिटेड लाइट भी कहते हैं। इसे हम एक और एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं कि देखिए प्रॉपर्टीज़ ऑफ लाइट कि लाइट का कुछ भाग ये तुरंत रिफ्लेक्ट होकर वापस दूसरे एंगल से मुड़ जाता है, दूसरे एंगल की तरफ लाइट प्रोपेगेट यानी संचरित हो जाती है। कुछ भाग इसका, यह जो मीडियम है उस मीडियम को क्रॉस करके बाहर निकल जाता है, जिसे कि हम ट्रांसमिशन ऑफ लाइट कहते हैं, और कुछ भाग जो है यह एब्जॉर्ब हो जाता है अर्थात अवशोषित हो जाता है। इसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो प्रकाश की किरण किसी माध्यम से टकराती है, मान लीजिए यह प्रकाश की किरण की तीव्रता कितनी है, आई ज़ीरो, अर्थात आपतित प्रकाश की किरण की तीव्रता मान लीजिए कितनी है, इंसिडेंट लाइट की तीव्रता आई ज़ीरो है। यह एल लेंथ के, एल लंबाई के किसी माध्यम से इसको हम गुजारते हैं और जितनी लाइट गुजरती है उस लाइट की इंटेंसिटी अर्थात तीव्रता कितनी हो जाती है, आई, और इसको हम कहते हैं ट्रांसमिटेड लाइट अर्थात जो ट्रांसमिट हुई हुई लाइट है अर्थात संचरित प्रकाश कहते हैं हम इसे। ठीक है, तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जब एक वर्णी प्रकाश अर्थात मोनोक्रोमेटिक लाइट की एक किरण एक समांगी माध्यम यानी होमोजीनियस मीडियम से टकराती है तो उसका कुछ भाग माध्यम द्वारा रिफ्लेक्ट हो जाता है, कुछ भाग अवशोषित हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है तथा शेष बचा भाग ट्रांसमिट हो जाता है अर्थात परावर्तित हो जाता है।
अतः यदि आई ज़ीरो आपतित प्रकाश की तीव्रता यानी जितनी लाइट जो फॉल हो रही है उसकी इंटेंसिटी यदि आई ज़ीरो है, है ना, जो लाइट फॉल हो रही है, जो प्रकाश की किरण गिर रही है, आपतित हो रही है, उसकी तीव्रता आई ज़ीरो हो। I R क्या हो? I R हो परावर्तित प्रकाश की तीव्रता अर्थात intensity of reflected light. Reflected light का क्या मतलब? रिफ्लेक्टेड लाइट हमने यहाँ देखा, रिफ्लेक्टेड लाइट जो होती है वह हमने देखा कि लाइट जो फॉल हो रही है वो माध्यम से टकराकर, सरफेस से टकराकर वापस किसी दूसरे एंगल के द्वारा वापस चली जाए, है ना, वापस चली जाए, इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड लाइट। और ए आई ए हो अवशोषित प्रकाश की तीव्रता अर्थात इंटेंसिटी ऑफ एब्जॉर्ब्ड लाइट, और यदि I T हो इंटेंसिटी ऑफ ट्रांसमिटेड लाइट, तो हम यह कह सकते हैं कि आई ज़ीरो यानी जो प्रकाश, जो माध्यम की सतह पर गिरने वाली प्रकाश की तीव्रता है, इंसिडेंट लाइट लाइट यानी आपतित प्रकाश की तीव्रता है, it is equal to the sum of यानी योग है किन किन का, intensity of reflected light I R, intensity of reflected light I R, intensity of absorbed light I A तथा intensity of transmitted light I T. सामान्यतः I R जो होता है, जनरली हम ये देखते हैं एक्सपेरिमेंट्स में कि जो I R है, रिफ्लेक्टेड लाइट है, इसकी वैल्यू बहुत कम होती है, लगभग फोर परसेंट ही होती है। अतः इसे हम नेग्लिजिबल भी मान सकते हैं, इसको हम नगण्य मान सकते हैं, नेग्लिजिबल माना इसको हम मान सकते हैं, माना जा सकता है। तो जब हम रिफ्लेक्टेड लाइट को हम नगण्य मान सकते हैं, यानी जो लाइट जो है वह जो परावर्तित हो रही है, परावर्तित प्रकाश की जो किरण है, जिसे हमने यहाँ कहा था आर आई आर, यानी जो जितनी लाइट फॉल हो रही है उसका चार परसेंट जो होता है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है, ये वापस चला जाता है, कोई एक एंगल बनाकर, सरफेस से एंगल बनाकर वापस चला जाता है, उसे हम रिफ्लेक्टेड लाइट कहते हैं। तो इस रिफ्लेक्टेड लाइट की जो तीव्रता है यह लगभग फोर परसेंट ही होती है, जिसे कि हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं। और रिफ्लेक्टेड लाइट को जब हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं, यानी इक्वल टू ज़ीरो के बराबर हम जब मान लेते हैं, तो हमारे जो आई ज़ीरो है, इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट अर्थात आपतित प्रकाश की जो तीव्रता है, यह कितनी हो जाती है, I zero is equal to I absorbed अर्थात अवशोषित प्रकाश की तीव्रता प्लस I T अर्थात ट्रांसमिट प्रकाश की तीव्रता, यानी कितनी लाइट जो है वो संचरित हुई, मतलब उस माध्यम को क्रॉस करके निकल गई, कितनी लाइट एब्जॉर्ब हुई, मतलब उस माध्यम के अणुओं के द्वारा कितनी लाइट अवशोषित की गई उसकी तीव्रता, प्लस I T कितनी लाइट जो है वो संचरित हो गई, यानी माध्यम को क्रॉस करके निकल जाती है, उसकी तीव्रता के योग के बराबर होता है I zero intensity of इंसिडेंट लाइट। तो आई ए जो आई ज़ीरो है, इस तरह से हम इस इक्वेशन के द्वारा आई ए की वैल्यू निकाल लेते हैं कि I A will be equal to what, I A will be equal to I zero minus I T. हमारी फाइनल इक्वेशन बन जाती है I zero minus I T. यह लाइट हो गई हमारी एब्जॉर्ब लाइट की हमने वैल्यू निकाल ली कि एब्जॉर्ब लाइट जो होती है वह जो है इसकी value I zero minus I T के बराबर होती है। तो इस प्रकार से हमने यह भी देखा कि मोनोक्रोमेटिक लाइट का नाम लिया हमने कि एक वर्णी प्रकाश की किरण, और एक वर्णी प्रकाश की किरण का क्या मतलब है, मोनो यानी वन, मोनो मीन्स वन अर्थात एक, और क्रोमा मीन्स लाइट, एक लाइट यानी एक वेवलेंथ की जो लाइट है जिसकी सेम वेवलेंथ हो, ऐसी लाइट जिसकी स्पेसिफिक वेवलेंथ हो यानी एक ही सेम वेवलेंथ हो यानी विशिष्ट वेवलेंथ हो, किसी एक तरंग दैर्ध्य की जो लाइट होती है उसको हम मोनोक्रोमेटिक लाइट कहते हैं। अब हम आते हैं प्रकाश की तीव्रता पर अर्थात इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर, कि इतनी समय से हम इंटेंसिटी ऑफ लाइट का वर्ड यूज़ में ले रहे हैं अर्थात प्रकाश की तीव्रता को काम में ले रहे हैं। पर यह होती क्या है इसको हम देख लेते हैं कि किसी भी पदार्थ की सतह पर प्रति इकाई क्षेत्रफल यानी वन सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया, किसी भी पदार्थ यानी सब्सटेंस है उसकी जो सरफेस है, सतह है, उस पर प्रति इकाई क्षेत्रफल गिरने वाले फोटोनों की संख्या, number of photons which are falling on per centimetre square area is known as intensity of light, प्रकाश की तीव्रता। अर्थात किसी भी पदार्थ की सतह पर प्रति इकाई क्षेत्रफल गिरने वाले फोटोनों की संख्या उस प्रकाश की तीव्रता कहलाती है। और किसी भी लाइट रेडिएशन अर्थात प्रकाश विकिरण का जो एब्जॉर्प्शन है, अवशोषण होता है, वह उस पदार्थ की नेचर पर डिपेंड करता है। पदार्थ की क्या नेचर है, कौन से पदार्थ पर जो है लाइट रेडिएशन गिर रही हैं, तो कौन सा पदार्थ यानी कौन सा माध्यम उस लाइट रेडिएशन को अवशोषित कर रहा है, उसकी नेचर पे डिपेंड करती है किसी भी लाइट रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो जिस पदार्थ की नेचर अर्थात पदार्थ की प्रकृति पर किसी भी लाइट रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन डिपेंड करता है, जिस पर कि वो फॉल होते हैं अर्थात आपतित होते हैं। कुछ सब्सटेंसेस बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं जिन्हें हम एक्टिनिक कहते हैं। कुछ सब्सटेंसेस होते हैं ऐसे होते हैं कि जिन पर यदि प्रकाश की किरण को हम फॉल करते हैं तो वह उन प्रकाश की किरणों यानी लाइट रेज को बहुत ज़्यादा मात्रा में एब्जॉर्ब करते हैं अर्थात अवशोषित करते हैं। ऐसे सब्सटेंसेस को, ऐसे पदार्थों को हम एक्टिनिक पदार्थ कहते हैं।
कुछ सब्सटेंसेस बहुत ज़्यादा ट्रांसमिट करते हैं, अर्थात पारगमित करते हैं लाइट को। ऐसे सब्सटेंसेस को हम डाई एक्टिनिक कहते हैं। ठीक है, तो जो सब्सटेंसेस लाइट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं उन्हें हम एक्टिनिक कहते हैं, और जो सब्सटेंसेस लाइट को ज़्यादा ट्रांसमिट करते हैं, पारगमित करते हैं, यानी अवशोषित ना करके पारगमित करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, डाई एक्टिनिक सब्सटेंसेस कहते हैं। किसी भी लाइट का पदार्थ के द्वारा कितना एब्जॉर्प्शन होता है, यह मान उस प्रकाश की तीव्रता में कमी के द्वारा हम डिटरमिन करते हैं। अब हम कैसे डिटरमिन करें कि किसी भी पदार्थ में हमने लाइट को फॉल कर दिया तो हम किस तरह से डिटरमिन करें कि कितनी लाइट को उसने एब्जॉर्ब किया, तो हम इसको डिटरमिन करते हैं इस मान को, इस वैल्यू को उस प्रकाश की इंटेंसिटी में कमी के द्वारा हम ज्ञात करते हैं। और प्रकाश की तीव्रता में कमी यानी अर्थात लाइट की इंटेंसिटी में जो कमी है वह कौन-कौन से फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, वह चार फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। पहला फैक्टर है नेचर ऑफ रेडिएशंस, अर्थात विकिरणों की प्रवृत्ति, प्रकृति, अर्थात किस टाइप के रेडिएशंस हम उस सरफेस पर फॉल करवा रहे हैं, अर्थात आपतित करवा रहे हैं, उन रेडिएशंस की प्रकृति पे डिपेंड करती है। दूसरा नेचर ऑफ एब्जॉर्बिंग मीडियम, अर्थात जिस सरफेस पर हम उन विकिरणों को, लाइट रेडिएशंस को फॉल करवा रहे हैं, उनकी नेचर पर डिपेंड करते हैं कि कौन एब्जॉर्ब कर रहा है। तीसरा थिकनेस ऑफ मीडियम और डिस्टेंस ट्रेवल्ड, अर्थात जिस मीडियम पे हम फॉल करवा रहे हैं उसकी कितनी थिकनेस है, अर्थात माध्यम की कितनी मोटाई है, अर्थात ये कहते हैं कि उस लाइट रेडिएशन को कितनी दूरी तय करनी है, कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करनी है, इस पर भी यह डिपेंड करता है। और चौथा और लास्ट जो फैक्टर है वह है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशंस, अर्थात आपतित विकिरणों की तीव्रता पर भी डिपेंड करते हैं। तो इस प्रकार से चार फैक्टर पर, फोर फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं प्रकाश की तीव्रता में कमी की, लाइट की इंटेंसिटी में कमी जो है वो फोर फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। पहला फैक्टर है नेचर ऑफ रेडिएशंस, विकिरणों की प्रकृति। दूसरा फैक्टर है नेचर ऑफ एब्जॉर्बिंग मीडियम, अर्थात माध्यम, माध्यम की प्रकृति, यानी जिस माध्यम के द्वारा लाइट को एब्जॉर्ब करवाया जा रहा है उस मीडियम, माध्यम की प्रकृति। तीसरा थिकनेस ऑफ मीडियम, अर्थात जिस माध्यम, मीडियम पर हम लाइट को फॉल करवा रहे हैं उसकी कितने थिकनेस है, अर्थात वो जो लाइट जो गिर रही है इस पर उसको कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी है उसकी वो तय की गई दूरी पर। तथा लास्ट और फोर्थ फैक्टर है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन, अर्थात आपतित विकिरणों की तीव्रता पर भी यह निर्भर करती हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो लाइट रेडिएशंस हैं वो चार फैक्टर पर डिपेंड करती हैं और किस प्रकार से जो लाइट है उनका एब्जॉर्प्शन होता है डिफरेंट सरफेसेस के द्वारा। तो आज का हमारा यह लेक्चर यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।